आज हम आपको बनाने बताएँगे बहुत ही टेस्टी paneer momos. तो इसकी फिलिंग के लिए सबसे पहले हम लेंगे दस कलियाँ लहसुन की, उसको बारीक काट लेंगे। एक प्याज, दो शिमला मिर्च, दो गाजर, इनको भी धो के बारीक काट लेना है। फिर हमने लेना है 200 ग्राम पनीर, इसको भी हमने बारीक काट लेना है छोटे छोटे टुकड़ों में। ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन काटने से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अब हमने लिया एक टेबलस्पून ऑयल कढ़ाई में और इसमें सबसे पहले हमने डाल देना है गार्लिक लहसुन। और इसकी जो हमने चॉप किया था लहसुन, इसको अच्छे से भून लेना है दो मिनट तक। फिर हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज, जिसको हमने बारीक चॉप करा हुआ था प्याज को। अब हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च, जो हमने बारीक काटी हुई है। अब गाजर, कैरेट डाल दी हमने, दो कटी हुई बारीक। हमें सभी सब्जियाँ चॉप करके ही डालनी है, तभी अच्छा टेस्ट आएगा। अगर ग्रेट करेंगे तो वैसा टेस्ट नहीं आएगा मोमोज़ का। करने को आप ग्रेट भी कर सकते हैं इसको। अब हमने इन सब्जियों को थोड़ा सा जो है वो सौटे कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे सॉल्ट। नमक आपने अपने स्वाद अनुसार डालना है। अब हमने इसमें डाल देनी है काली मिर्ची, black pepper powder one fourth teaspoon और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर जो हमने बारीक बारीक काटा हुआ है। 200 ग्राम पनीर हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब अच्छे से पनीर को सब्जियों में मिक्स कर देना है और थोड़ा सा पका लेना है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के लिए अजीनोमोटो वन फोर्थ टीस्पून, ये ऑप्शनल है। अब हमने डो बना लेना है मोमोज़ के लिए। तो इसके लिए हमने लिया 500 ग्राम मैदा, एक टेबलस्पून ऑयल, रिफाइंड ऑयल और एक टीस्पून हमने नमक डाला। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमने तीनों चीज़ों को अच्छे से हाथ से मिला लिया और धीरे धीरे करके हमने पानी डाल के इसको गोंद लेना है। इकट्ठा पानी नहीं डालना है क्योंकि हमें जो डो चाहिए वो थोड़ा सा हार्ड चाहिए, बहुत सॉफ्ट नहीं चाहिए मोमोज़ का। तो हमने धीरे धीरे पानी डालना है ताकि ऐसा ना हो कि डो जो है वो बहुत पतला हो जाए। तो देखिए एक हार्ड सा डो हमने गोंद लिया है। अब हम इसको ढक के रख देंगे 20-25 मिनट के लिए सेट होने के लिए। और हमारी वहाँ जो सब्ज़ियाँ हमने बनाई हैं वो भी जो है वो ठंडा कर लेनी है हमने बनाने से पहले। अब हम एक पतीले में पानी बॉईल कर लेंगे और उसके ऊपर ऐसे छन्नी रख देंगे।
अब हम आटे की छोटी छोटी लोइयाँ बना के पहले ही रख लेंगे और अगर हमने बहुत सारे लोगों को सर्व करना है इकट्ठा तो हम इन लोइयों से चपाती भी पहले ही बेल के इकट्ठा रख लेंगे। तो एक हम आपको बनाने बताएँगे मोमो तो इसके लिए हमने एक लोई ली और उसको अच्छे से बेल लिया जितना बेल सकते हैं इसको। और अब हम इसमें फिलिंग डाल देंगे। और ये बहुत ही सिंपल तरीका बताएँगे हम आपको मोमोज़ बनाने का। अब हमने इसको बंद कर देना है साइड से। ध्यान रखना है फिलिंग उतनी ही हो कि साइड से आराम से बंद हो जाए। अब हमने इसको गोल कर दिया और ये एक मोमो तैयार हो गया। अब हम एक दूसरे तरीके से आपको मोमो बनाने बताएँगे। तो हमने फिर से एक लोई ली, अब इसको हम बेल लेंगे। फिलिंग हमने उतनी ही डालनी है कि ये अच्छे से बंद हो जाए साइड से। अब हमने इसमें फिलिंग डाल ली। अब हम इसको साइड से बंद कर देंगे और एक तरफ़ से इसको फोल्ड करने शुरू करेंगे और ऐसे राउंड में ये डिज़ाइन बन जाएगा। तो बहुत से तरीके हैं मोमोज़ को बनाने के, बहुत सी शेप्स हम दे सकते हैं, जो आपको इजी लगती है वो शेप आप बना सकते हैं। अब पतीले में पानी एकदम बॉईल हो गया है तो जो मोमोज़ हमने बना लिए हैं हम इसको स्टीम करने के लिए रख देंगे स्टीमर में। तो हमने जो भी मोमोज़ बने हैं उनको स्टीमर में रख देना है और हम इनको ढक के 15 से 20 मिनट तक पकाएँगे। जब मोमोज़ पक जाएँगे तो इसमें अलग सी एक शाइन सी आ जाती है और पता लग जाता है कि अभी पक गए हैं। तो हम अब इनको ढक के रख देंगे मोमोज़ को बनने के लिए और उतनी देर हम और मोमोज़ जो हैं वो बना लेंगे। तो देखिए 20 मिनट के बाद मोमोज़ एकदम तैयार हो गए हैं। तो आपने मोमोज़ को बहुत ही ध्यान से उठाना है, किसी चीज़ की हेल्प से। कोई भी आप चीज़ ले लीजिए जिससे उठाएँ, हाथ से उठाने की कोशिश ना करें क्योंकि नीचे से भी स्टीम बहुत आ रही होगी क्योंकि गर्म है नीचे पानी पतीले में। तो आप इसको अब सर्व कर दीजिए मोमोज़ की चटनी के साथ। तो हमने वो मोमोज़ निकाल दिए और और जो बनाए थे वो रख दिए हैं और अब ये भी 20 मिनट में बन जाएँगे और इनको हम सर्व कर देंगे मोमोज़ की चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी हमने पहले ही चैनल पे बता दी है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मोमोज़ बहुत ही पसंद आए होंगे और आप ज़रूर बनाएँगे। और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इनको शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप और भी ऐसी रेसिपीज़ इस चैनल पर देख सकें और कमेंट ज़रूर कीजिए।